नया साल शुरू हो चुका है और लोगों को नई नई फ़िल्मों का इंतज़ार है। हालाँकि इस साल अभी तक कोई ब्लॉकबस्टर फ़िल्म रिलीज़ नहीं हुई है, लेकिन आने वाले समय में बॉक्स ऑफ़िस पर फ़िल्मों के बीच घमासान देखने को मिलने वाला है। लेकिन साल शुरू होते ही सितारों को फ़िल्मों को लेकर डर सताने लगता है। फ़िल्मों की डेट पोस्टपोन होने लगी है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इसी क्रम में अजय देवगन की फ़िल्म मैदान की रिलीज़ डेट को भी पोस्टपोन कर दिया गया था। अजय देवगन की आने वाली फ़िल्म मैदान 1952 से 1962 के बीच भारतीय फुटबॉल के गोल्डन एरा पर आधारित है। अब खबर आ रही है कि अजय देवगन के मैदान की रिलीज़ डेट को आगे बढ़ा दिया गया है। रिपोर्ट्स की माने तो फरवरी में ही और भी कई फ़िल्में रिलीज़ होगी। यही वजह है कि अजय नहीं चाहते उनकी फ़िल्म बाकी फ़िल्मों के बीच सैंडविच बने। यही वजह है कि उन्होंने फ़िल्मों की रिलीज़ डेट को आगे बढ़ा देने की रिक्वेस्ट की। मैदान 12 मई को सिनेमाघरों में रिलीज़ होने वाली है। रिपोर्ट्स की माने तो मैदान एक आगामी जॉनर की फ़िल्म है। फ़िल्म के साथ ही इसके कलेक्शन में काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। यह तभी संभव है जब इसके साथ किसी दूसरी फ़िल्म की ओपनिंग न कर रही हो। मैदान एक पीरियड ड्रामा फ़िल्म है जो कि फुटबॉल टीम के एक पुराने दौर पर आधारित है, जिस वक्त फुटबॉल टीम का गोल्डन एरा था। इस फ़िल्म में 1952 से लेकर 1962 के दौर को दिखाया गया है। वहीं इस फ़िल्म में अजय के ऑपोजिट साउथ की सुपरस्टार कीर्ति सुरेश नज़र आएगी। फ़िल्म का पोस्टर जारी हो चुका है। भले ही मैदान कीर्ति सुरेश की पहली बॉलीवुड फ़िल्म है, लेकिन उन्होंने दक्षिण भारत की कई हिट फ़िल्मों में अपने अभिनय का जादू चलाया। इस फ़िल्म में कीर्ति अजय देवगन की वाइफ का किरदार निभाएगी। ऐसी न्यूज़ के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।